नमस्ते दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल पर स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज के टॉपिक में हम बात करने वाले हैं Microsoft Excel में payment due date calculation के बारे में। दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको जो फॉर्मूला दिखाऊंगा उसको यूज़ करके आप payment due date, expiry date और उसके साथ ही payment due date में कितना दिन बाकी है उसको भी आप यहाँ पे इजीली कैलकुलेट कर सकते हो। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने एक टेबल को डिज़ाइन किया है, जहाँ पे सबसे पहले मैंने लिया है आइटम कॉलम को। यहाँ पे मैंने कुछ इंश्योरेंस जैसे कार, बाइक, कुछ इंश्योरेंस का नाम लिया है और उसका यहाँ पे देखिए मैंने जो परचेज डेट है उसको मैंने यहाँ पे दिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है टेन्योर। टेन्योर में मैंने यहाँ पे लिखा है मैंने उस पॉलिसी को कितने दिन के लिए परचेस किया है। यहाँ पे मंथ वाइज सारा डिटेल दिया हुआ है। अब मैं आपको यहाँ पे expiry date calculate करके दिखाऊंगा, मतलब कि मैंने यहाँ पे जो भी आइटम को परचेस किया है इस टेन्योर के बाद वो जाके कौन से डेट में एक्सपायर होंगे वो डेट मैं यहाँ पे कैलकुलेट करके आपको दिखाऊंगा। तो इसके लिए आपको यहाँ पे फॉर्मूला लिखना है। फॉर्मूला में आपको लिखना होगा equal E date. E date लिखने के बाद आपको यहाँ पे फर्स्ट ब्रैकेट को ओपन कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पे स्टार्ट डेट, स्टार्ट डेट में जाके आपको परचेज डेट को सिलेक्ट कर देना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको देना है कॉमा। कॉमा देने के बाद आपको यहाँ पे मंथ को सिलेक्ट करना है। मंथ यहाँ पे देखिए टेन्योर का जो सेल है ये है मंथ, इसको मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर दूंगा। सिलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और लिखेंगे माइनस वन। जस्ट एक बार एंटर कर देना है। एंटर करने के साथ ही यहाँ पे देखिए Expiry date जो है वो यहाँ पे कैलकुलेट हो चुका है। बाकियों को कैलकुलेट करने के लिए जस्ट यहाँ से आपको ड्रैग करके ऑटो फिल कर देना है। ये देखिए बाकियों का Expiry date यहाँ पे कैलकुलेट हो चुका है। अब मैं दोस्तों आपको डेज लेफ्ट को कैलकुलेट करके दिखाऊंगा, मतलब कि एक्सपायर होने में कितने दिन बाकी है उसको मैं यहाँ पे आपको कैलकुलेट करके दिखाऊंगा। इसके लिए आपको यहाँ पे सिंपल एक फॉर्मूला को अप्लाई करना है। इसमें आपको लिखना होगा इक्वल, इक्वल देने के बाद आपको यहाँ पे एक्सपायर्स ऑन का जो डेट है इसको आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है, फिर देना है माइनस साइन और यहाँ पे लिखना है today, today first bracket open close. इससे होगा कि टुडे में जो करंट डेट है उसको यहाँ पे पिक करेगा और उसको माइनस करेगा आपका एक्सपायर ऑन का जो डेट है उससे। जस्ट एक बार आपको एंटर कर देना है। एंटर करने के साथ ही यहाँ पे देखिए रिजल्ट आ चुका है, लेकिन जो रिजल्ट आया है वो है डेट फॉर्मेट में। इसको आपको यहाँ पे चेंज कर लेना है। इसके लिए आपको इसको सिलेक्ट करना होगा। सिलेक्ट करने के बाद आपको जाना है होम टैब में और यहाँ से नंबर ग्रुप में आपको जाना है और ऊपर देखिए यहाँ पे डेट सिलेक्ट है, यहाँ से आपको जनरल को सिलेक्ट कर देना है। सिलेक्ट करने के साथ ही यहाँ पे देखिए आपका डेज लेफ्ट जो है वो यहाँ पे कैलकुलेट हो चुका है। बाकियों को कैलकुलेट करने के लिए जस्ट यहाँ से आपको ड्रैग करके ऑटो फिल कर देना है। ये देखिए बाकियों का कैलकुलेशन भी यहाँ पे हो चुका है। अब मैं दोस्तों इनको सिलेक्ट करूंगा। सिलेक्ट करने के बाद मैं चला जाऊंगा होम टैब में। होम टैब में जाने के बाद इसके अलाइनमेंट को मैं यहाँ पे सेंटर अलाइनमेंट में जाके क्लिक करके सेंटर कर दूंगा। ये देखिए दोस्तों, अब अगर आप यहाँ पे किसी भी आइटम के परचेज डेट को चेंज करते हैं तो उसके साथ ही ऑटोमेटिकली उसका एक्सपायर्स ऑन और उसका डेज लेफ्ट चेंज होता जाएगा। मान लीजिए मैंने यहाँ पे इसका परचेज डेट को यहाँ पे चेंज किया है, ये देखिए चेंज करने के साथ ही एक्सपायर्स ऑन और उसके साथ ही डेज लेफ्ट ऑटोमेटिकली कैलकुलेट हो चुका है। तो दोस्तों, ये था सिंपल प्रोसेस जिसको यूज़ करके आप इजीली Microsoft Excel में payment due date, expiry date और डेज लेफ्ट को कैलकुलेट कर सकते हो। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा। Thank you for watching the video. Please keep your support.